हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? Welcome back to my channel. मैं हूं अमृता। दोस्तों, क्या आपने कभी पुरानी झाड़ू से कुछ नया बनाया है? जी हाँ दोस्तों, तो आज हम घर पर बेकार हो चुकी पुरानी झाड़ू से बनाने वाले हैं कुछ नया, अनोखा और उपयोगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, मेरे पास यहाँ पर ये एक पुरानी झाड़ू है जिसका ऊपरी सिरा ख़राब हो चुका है। तो दोस्तों, झाड़ू को हमने पूरा खोल लिया है और इसकी सीकें जो हैं वो अलग हो गई हैं। तो इसके ये जो ये वाला जो पार्ट है ऊपर का, इसको हमें यूज़ नहीं करना है और हम नीचे वाले सीकों को यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए, हमने ये जो नीचे वाला पार्ट है इसको कट करके इस तरीके से स्टिक्स को निकाल लिया है। ये हमने स्टिक्स को निकाल कर इकट्ठा कर लिया है। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर एक्रेलिक कलर लेंगे और एक्रेलिक कलर से हम इन स्टिक्स को पेंट करेंगे। एक एक स्टिक को हमें पेंट करना है अच्छे से और इसके बाद हम इसको सूखने के लिए रख देंगे। यहाँ पर मैंने ब्लैक एक्रेलिक कलर लिया है, आप चाहें तो डार्क ग्रीन कलर या कोई और भी कलर ले सकते हैं। फ्रेंड्स, इसके साथ ही मैंने यहाँ पर लिया है ये ऊन और इस ऊन को मैं ये स्प्रे पेंट की बॉटल में लपेट रही हूँ। आप चाहें तो किसी भी नॉर्मल प्लास्टिक बॉटल में लपेट सकते हैं और इसको इस तरीके से हमें लपेटते जाना है और एक मोटी सी लेयर जो है वो बना लेनी है हमें ऊन की। बस धीरे धीरे इसी तरीके से हमें लपेटते जाना है। और दोस्तों, जब एक मोटी सी लेयर बन जाएगी तो हम यहाँ पर से इसको कट कर देंगे और फिर हम कुछ इस तरीके से इसको निकाल लेंगे दबाकर। और इसके बाद निकालने के बाद हम इसका एक सिरा जो है पकड़कर सीज़र की हेल्प से कट करेंगे। इसको कट करने के बाद ये जो हमारे पास इसके जो ये ऊन के जो टुकड़े हैं, इनको हम गांठ लगाकर इस तरीके से बांध देंगे एक साथ और फिर इसको कट कर देंगे एक्स्ट्रा ऊन को। इसके बाद दोस्तों हम इसको फिर थोड़े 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 से हिस्से को कट करते जाएंगे। ये देखिए, कुछ इस तरीके से हम कट करते जाएंगे जब तक कि ये एक पॉम पॉम जैसा शेप नहीं बन जाता। एक्चुअल में हम बड़ा पॉम पॉम ही बना रहे हैं, तो हम इस तरीके से इसको कट करते जाएंगे और पॉम पॉम का शेप जो है वो दे देंगे। तो दोस्तों, हमारा एक पॉम पॉम बन के रेडी हो गया है। अब इसी तरीके से हम बाकी के पॉम पॉम भी बना लेंगे ऊन की मदद से ऐसे ही कट करके। तो ये हमारा दूसरा पॉम पॉम जो है वो भी रेडी हो गया है, आप देख सकते हैं। हमने दो पॉम पॉम को इस तरीके से बनाकर रेडी कर लिया है और इसी तरीके से हम बाकी के पॉम पॉम भी बनाकर रेडी कर लेंगे। पॉम पॉम बनाते वक्त हम ऊन की जो परत है उसको जितना मोटा करेंगे, यानी कि जितना ज़्यादा ऊन हम लपेटेंगे उतना मोटा और अच्छा पॉम पॉम जो है वो बन के रेडी हो जाएगा।
दोस्तों, मैंने चार ऑरेंज कलर के पॉम पॉम जो है वो बना के रेडी कर लिए हैं। अब मैं ये ब्लू कलर मैंने लिया है और इसके मैं पॉम पॉम बना रही हूँ। तो ये देखिए, इसी तरीके से मैं इसको भी लपेट रही हूँ धीरे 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 और ये हम इसको वापस से निकाल कर उसी तरीके से बनाएँगे। लेकिन यहाँ पर दोस्तों आ, मैं अब एक और डिफरेंट चीज़ करने वाली हूँ कि जैसे मैंने इसको यहाँ से कट किया और हम इसको पूरा ही ले लेते थे तो अब मैंने इसको बीच से भी कट कर दिया और अब ये एक मोटा सा जो हिस्सा है वो हमें मिल गया ऊन का, यानी कि काफ़ी सारे टुकड़े मिल गए क्योंकि मैंने इसको बीच से कट कर दिया। तो ये देखिए, ये वाला पॉम पॉम जो है वो थोड़ा बड़ा है। तो इस तरीके से आप ऊन की जितनी मात्रा लेंगे पॉम पॉम उतना अच्छा बनेगा। बस इसी तरीके से थोड़ा थोड़ा सा हिस्सा हम कट करते जाएँगे। वूल थोड़ा थोड़ा सा ही कट करना है जिससे कि फिनिश अच्छी आए। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इस तरीके से दो कलर्स के पॉम पॉम जो हैं वो बना के रेडी कर लिए हैं। दो थोड़े से बड़े हैं और बाकी के मीडियम साइज़ के हैं। अब मैंने यहाँ पर स्टिक्स ली हैं जो कि हमने पेंट करके सूखने के लिए रख दी थी और इन ब्रूम स्टिक्स में हम यहाँ पर इस तरीके से हॉट ग्लू लगाकर इसको एक सिरे पर चिपका देंगे पॉम पॉम को। ये देखिए कुछ इस तरीके से। इसी तरीके से बाकी की जो हमारी स्टिक्स हैं उन पे भी हम हॉट ग्लू लगाएँगे और इस तरीके से पॉम पॉम को हम इस पर स्टिक कर देंगे। हमें ध्यान देना होगा कि जिस वक्त हम इसको चिपकाएं तो हमारा ग्लू गर्म रहे अच्छे तरीके से। तो दोस्तों ये देखिए, हमने ये झाड़ू की स्टिक्स में इन पॉम पॉम को अच्छे तरीके से चिपका लिया है। और दोस्तों अब आप रिज़ल्ट देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है ये। मैंने इसको फ्लावर वॉश में एडजस्ट कर दिया है। आप चाहें तो इस तरीके के और भी कलर्स चूज़ कर सकते हैं और इस तरीके के मल्टी कलर पॉम पॉम बनाकर आप अपने फ्लावर वॉश में जो है उस उनको रख सकते हैं, सजा सकते हैं। और अगर आप चाहें तो अपने घर के इंटीरियर या रूम के इंटीरियर के हिसाब से आप इनको एक ही कलर के पॉम पॉम भी बना के और इस तरीके से रूम को डेकोरेट कर सकते हैं। या फिर आप डिफरेंट मल्टी कलर बना सकते हैं या फिर दो या तीन कलर के बना सकते हैं और आप खुद देख सकते हैं कि ये कितना अट्रैक्टिव लग रहा है। नॉर्मल जो हम फ्लावर्स ख़रीद के वॉश में लगाते हैं उससे बहुत ही अच्छा और बहुत ही अलग सा लग रहा है। तो दोस्तों होम इंटीरियर के ऐसे ही बजट फ्रेंडली टिप्स अगर आपको और भी चाहिए या फिर आपको कोई DIY वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को अपना स्नेह देते रहें। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और साथ में बेल आइकन भी दबा दें जिससे हमारे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस भी आपको मिलते रहें। फिर मिलती हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।